सुकेश भी जुड़ गए हैं, एमदाबाद से लाइव हैं सुकेश आपको क्या साइंस मिल रहा है आज वोटिंग के दिन? आपने जिन मत्दान केंद्रों पर वोटिंग देखी वहाँ पर क्या आपको लग रहा है सुकेश? और अगर कुछ आपके आजपास लोग हैं सुकेश तो क्या आप बात कर सकते हैं? नहीं मानक मैं एमदाबाद में हूँ, एमदाबाद में वोटिंग पांच तारीक को है आज एमदाबाद में एक बड़ा रोडशो प्लान किया गया देखिए बहुत calculated तरीके से बीजेपी का गेम प्लान होता है मैंने कई बार कहा है आप भी जानते हैं कि 24-7 election machinery है बीजेपी नरेंद्र मोदी का आज एक रोडशो है जो करीब 50 किलो मिटर का है तो यह जो final assault होता है वो नरेंद्र मोदी की तरफ से है करीब 14-15 विदान सभाओं से गुजरेगा जिसमें एक गाधी नगर की विदान सभा की सीथ है और 13-14 करीब एहमदाबाद की सीथे हैं यह वो सीथे हैं यह वो अर्बन सीथे हैं यह वो इलाका है जो एक तरीके से बीजेपी ने अपना गड़ बना लिया है पिछली बार भी 21 में से 16 विदान सभाएं यहां बीजेपी ने जीती थी सूरत की 16 में से 15 जीती थी वरोधरा की 10 में से 8 जीती थी तो यह जो स्ट्रॉंग होल्ड है उसको वो उसी तरीके से रखना चाहते हैं जो एक फ्रेज है उसको उसको समझने की जरूरत है बीजेपी का जो एफ़र्ट है उसमें कि यह जो उनका स्ट्रॉंग इलाका है वो भी इधर उधर न हो जाए इसलिए प्रधान मंत्री जिन्होंने आपको गुजरात की स्मिता से जोड़ दिया है वो प्रधान मंत्री जो आभी भी यहां मुख्यमंत्री के तरीके से देखे जाते हैं कि हमारे प्रधान मंत्री गुजरात के बेटे हैं और ये पूरा मैंने एक दिन ट्वीट भी किया था देखा होगा आपने कि प्रधान मंत्री मैंने एक पानवाले से पूछा टी चुनावभी क्या माहौल है उसने कहा जब तक मोधी है तब तक बाज़ब है वो एक फीलिंग ऐसी आती है लोगों के अंदर और खास तोर पे आर मंती ने यह देखिए गुजरात उनका पुलिटिकल स्रॉंग टॉफ है वो जानते हैं कि 2022 का जो यह चुनाव है वो आगे के चुनाव को शेप करने वाला है तो अपने अपने पुलिटिकल टॉफ को कमजोर नहीं होने देना चाहते इसलिए एक लंबा रोडशो प्लैन किय गया है शाम में रात में वो यहीं प्रवास करेंगे ऐसा मुझे बताया गया यहीं रात में रुकने का उनका प्लैन है वो कल जाएंगे तो रात में श्रॉक of the situation जो होता है वो लेने की उनकी योजना होगी वो गुजरात का चुनाव मैन्यूटली देख रहे हैं कि क्या होन से 48 बीजेपी जीती थी एक 40 कॉंग्रेस जीती थी तो ये वो इलाका जहां आज पोलिंग है वो बड़ा कट्छोट कॉंपेटिशन वाला इलाका है और वहां बीजेपी का अच्छा करना ना सिर्फ होल्ड करना जो उनकी नंबर्स थे उन पे बलकि अच्छा करना उनके लिए सबसे बड़ी चुनोती है क्योंकि एक नया थर्ड प्लेयर भी मैदान में आ चुका है आम आदमी पार्टी की तरफ से हो सकता है कि सीटे बहुत जादा नहों बीजेपी की कोशिश ये है कि वहां इनको जमने ही न दिया जाए लेकिन कुछ पॉकेट्स ऐसे हैं जहां आम आ सब्सक्राइब को कमजोर कर देते हैं यह एक देखने वाली बात होगी जहां आज पॉलिंग हो रही है पांस तारीक को एहमदाबाद और इसके आसपास के इलाके में पॉलिंग है यहां मैं इसलिए हूँ क्योंकि नरेंद्र मोदी का रोड शो है मैं एक पर देखना चाहता के लिए जो प्रचार अभियान है वो खुद नरेंद्र मोदी आज संभाल रहे हैं और रोड शो निकाल रहे हैं और जैसा सुकेश कह रहे थे देखिये स्ट्राइजी बीजे पी की जिस दिन पहले चरण का मतदान है उसी दिन प्रधान मंत्री एक लंबा रोड शो निकाल क सबका ध्यान अपनी तरफ खीचने की कोशिश करें